स्टूडेंट्स, ये एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है जो आप देख रहे हैं। इसमें दो क्लोज हैं। ये है प्रिंसिपल क्लोज, ये है प्रिंसिपल क्लोज, और ये वैन से लेके और रेनिंग तक, व्हेन इट स्टॉप्स रेनिंग, ये है सबऑर्डिनेट क्लोज, सबऑर्डिनेट क्लोज। और जैसा कि हम जानते हैं सबऑर्डिनेट क्लोज तीन प्रकार की होती है, नाउन क्लोज, एडजेक्टिव क्लोज और एडवर्ब क्लोज। तो ये एडवर्ब क्लोज है, ठीक है, ये एडवर्ब क्लोज है। क्यों है एडवर्ब क्लोज? क्योंकि ये जो क्लोज है ये मेन क्लोज अर्थात प्रिंसिपल क्लोज में आए एक्शन का टाइम बता रही है। मतलब वी शैल गो आउट, हम बाहर चलेंगे, कब चलेंगे? व्हेन इट स्टॉप्स रेनिंग, जब बारिश रुक जाएगी। तो ये जो क्लोज है व्हेन इट स्टॉप्स रेनिंग, ये मेन क्लोज अर्थात प्रिंसिपल क्लोज में आए एक्शन का टाइम बताने के लिए यूज की गई है। तो जो क्लोज टाइम बताने के लिए यूज की जाए, जो क्लोज मेन क्लोज में आई एक्शन का टाइम बताने के लिए यूज की जाए, वो clause clause adverb clause of time होती है। तो हम इसको कह सकते हैं एडवर्ब क्लोज ऑफ टाइम, ठीक है। अब ये जो दोनों क्लोजेज मैंने बताई हैं, इनके बारे में हम थोड़ा सा और जान लेते हैं। जैसे क्लोज क्या होता है? क्लोज शब्दों का एक समूह होता है जिसका अपना एक सब्जेक्ट होता है, एक प्रेडिकेट होता है। तो ये जो प्रिंसिपल क्लोज है इसका सब्जेक्ट है वी और शैल गो आउट इसका प्रेडिकेट है, ठीक है, ये इसका प्रेडिकेट है। जहाँ तक सबऑर्डिनेट क्लोज का सवाल है तो ये तो सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, ठीक है, ये तो सबऑर्डिनेट कंजंक-, सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है। सब ये जो क्लोज है सबऑर्डिनेट क्लोज, इसका सब्जेक्ट है इट और स्टॉप्स रेनिंग है इसका प्रेडिकेट, ठीक है। इस तरह से ये दो क्लोजेस हैं। ये we shall go out principal clause है और व्हेन इट स्टॉप्स रेनिंग ये सबऑर्डिनेट क्लोज है। सबऑर्डिनेट क्लोज में ये एडवर्ब क्लोज ऑफ टाइम है, क्योंकि ये जो क्लोज है व्हेन इट स्टॉप्स रेनिंग, यह प्रिंसिपल क्लोज में आई एक्शन का टाइम बताने के लिए यहाँ पर यूज की जा रही है। अब अगर हम इस पूरे सेंटेंस को पढ़ें तो हम ये जानेंगे, अगर हम इस पूरे सेंटेंस को जब पढ़ेंगे और इसको प्रेजेंट से रिलेट करेंगे तो हमें ये पता चलेगा कि ये जो एक्शन है गो, ये भी फ्यूचर में होने वाला है, ठीक है। अगर हम इस सेंटेंस को पूरे को पढ़ते हैं, वी शैल गो आउट, हम बाहर जाएंगे या, आ, हम बाहर जाएंगे व्हेन इट स्टॉप्स रेनिंग, जब बारिश रुक जाएगी। तो ये जो एक्शन है गो, ये भी फ्यूचर में होगा और ये जो स्टॉप्स है, ये जो बारिश का रुकना है, ये भी फ्यूचर में ही होगा।
अब हम इन दोनों एक्शंस को, जिनमें से एक एक्शन प्रिंसिपल क्लोज में है और दूसरा एक्शन सबऑर्डिनेट क्लोज में है, अगर दोनों एक्शंस को हम प्रेजेंट से रिलेट करें तो हम पाएंगे कि दोनों एक्शंस फ्यूचर के एक्शन है। ठीक है, जैसे मैं कहूँ वी शैल गो आउट, हम बाहर जाएंगे, व्हेन इट स्टॉप्स रेनिंग, जब बारिश रुक जाएगी, तो बाहर जाने का काम भी फ्यूचर में होगा और बारिश का रुकना भी फ्यूचर में होगा। तो ये भी फ्यूचर टाइम है यहाँ भी, और यहाँ ये स्टॉप्स जो बारिश का रुकना है ये भी फ्यूचर टाइम है यहाँ भी। लेकिन आप एक चीज़ देख रहे होंगे यहाँ पर कि ये जो गो है ये फ्यूचर, यहाँ पर फ्यूचर टाइम है प्रिंसिपल क्लोज में, जो एक्शन है वो फ्यूचर में होने वाला है, तो यहाँ पर तो future tense लिखा हुआ है। ठीक है, यहाँ तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। लेकिन ये जो बारिश का रुकना है ये एक्शन, ये एक्शन भी फ्यूचर में होने वाला है, लेकिन यहाँ पे जो tense है वो लिखा गया है present indefinite. ठीक है, तो अब आपको यहाँ पे क्या ध्यान रखना है हमेशा कि अगर कोई कॉम्प्लेक्स सेंटेंस हो और उसमें दो क्लोजेज हो, एक प्रिंसिपल क्लोज एक subordinate clause, subordinate clause adverb clause हो और वो एडवर्ब क्लोज ऑफ टाइम हो, मतलब वो जो सबऑर्डिनेट क्लोज हो वो टाइम के बारे में बता रही हो, किसके टाइम के बारे में, प्रिंसिपल क्लोज में आए एक्शन के टाइम के बारे में। तो वहाँ पर अगर टाइम फ्यूचर होगा तो वहाँ पर tense present indefinite होगा। ठीक है, इस चीज़ को आपको हमेशा ध्यान रखना है। फिर सुन लीजिए, अगर कोई कॉम्प्लेक्स सेंटेंस हो और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में एक प्रिंसिपल क्लोज हो और एक सबऑर्डिनेट क्लोज हो, ठीक है, प्रिंसिपल क्लोज और एक सबऑर्डिनेट क्लोज हो, तो होता क्या है कि जो principal, principal clause subordinate clause है इस कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है ये पूरा, और इसमें एक प्रिंसिपल सबऑर्डिनेट क्लोज हो गई, ठीक है, तो एक प्रिंसिपल क्लोज हो एक सबऑर्डिनेट क्लोज हो उस कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में, तो जो सबऑर्डिनेट क्लोज है वो अगर एडवर्ब क्लोज ऑफ टाइम है, मतलब वो टाइम के बारे में बता रही है, किसके टाइम के बारे में, मेन क्लोज में है या एक्शन के टाइम के बारे में, तो उस सबऑर्डिनेट क्लोज में जो एक्शन है वो भले ही फ्यूचर में होगा, लेकिन उसमें जो tense यूज करेंगे हम वो present indefinite होगा। ठीक है, present indefinite भी हो सकता है पर प्रेजेंट टाइम, मतलब कोई भी हो सकता है, present indefinite, present perfect, ठीक है, वो हो सकते हैं यहाँ पे, लेकिन होगा present tense. जैसे एक और एग्जांपल लेते हैं, I will call you again later when I arrive. अब यहाँ पे देखिए ये भी एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, ये एक क्लोज ये हो गई, एक क्लोज ये हो गई इस सेंटेंस की, ये प्रिंसिपल क्लोज है, ठीक है, ये प्रिंसिपल क्लोज है और ये सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है व्हेन, तो जिस क्लोज के साथ सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होता है वो सबऑर्डिनेट क्लोज होती है, तो ये यहाँ पे सबऑर्डिनेट क्लोज है, ये यहाँ पे सबऑर्डिनेट क्लोज हो गई। अब प्रिंसिपल क्लोज का सब्जेक्ट हो गया ये, ठीक है, और ये जो will call you again later है ये इसका प्रेडिकेट हो गया।
प्रेडिकेट हो गया ये। इसमें ये सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन हो गया, ठीक है, और ये सबऑर्डिनेट क्लोज का सब्जेक्ट है आई और ये इसका प्रेडिकेट हो गया। प्रेडिकेट में तो सिर्फ एक ही वर्ड है जो है मेन वर्ब, ठीक है, ये प्रेडिकेट हो गया। तो क्योंकि क्लोज होती ही शब्दों का वो समूह है जिसमें एक सब्जेक्ट हो अपना और एक प्रेडिकेट हो, तो इस तरह से ये दो क्लोज हैं, एक प्रिंसिपल क्लोज एक सबऑर्डिनेट क्लोज। प्रिंसिपल क्लोज का सब्जेक्ट है आई और will call you again later, ये इसका प्रेडिकेट है प्रिंसिपल क्लोज का। और जो when I arrive है इसमें when subordinating conjunction है, आई सब्जेक्ट है इसका और अराइव जो है ये प्रेडिकेट है। तो इस तरह से ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में दो अलग अलग क्लॉजेज हैं। अब यहाँ पर और हमें क्या देखना है और एनालिसिस क्या करना है यहाँ पे कि ये जो सबऑर्डिनेट क्लॉज है हमारी ये, और यहाँ पर ये प्रिंसिपल क्लॉज, प्रिंसिपल क्लॉज का एक्शन है कॉल और यहाँ पर जो एक्शन है वो है अराइव। जब हम इन दोनों एक्शंस को प्रेजेंट से रिलेट करते हैं तो हम पाएंगे कि दोनों एक्शंस फ्यूचर में होने वाले हैं, ठीक है। I will call you again later, मैं आपको दोबारा से कॉल करूँगा जब मैं पहुँचूँगा, ठीक है। तो दोनों एक्शन ही फ्यूचर के हैं। ये भी फ्यूचर टाइम में होने वाला है, ये भी यहाँ पे फ्यूचर टाइम में होने वाला है, और ये अराइव है ये भी फ्यूचर टाइम में ही होने वाला है, ठीक है। इसका भी टाइम फ्यूचर है और इसका भी टाइम फ्यूचर है। दोनों जो एक्शन है दोनों का जो टाइम है वो फ्यूचर टाइम है। अब यहाँ पे जो प्रिंसिपल क्लोज है वो तो future tense में लिखी हुई है, तो यहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि यहाँ पे फ्यूचर टाइम है और future tense यूज़ किया गया है। लेकिन यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर जो सबऑर्डिनेट क्लोज है इसमें जो एक्शन है उसका जो टाइम है वो फ्यूचर है, लेकिन tense यहाँ पे present indefinite लिखा हुआ है। तो यहाँ पर भी हमें जो अभी अभी बात हमने समझी थी वो यही है। ये ऐसा इसलिए है कि मतलब यहाँ पे present indefinite tense क्यों यूज़ किया गया है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये जो सबऑर्डिनेट क्लोज है, ये जो सबऑर्डिनेट क्लोज है यहाँ पर, ये भी हमें टाइम के बारे में ही बता रही है। किसके टाइम के बारे में? प्रिंसिपल क्लोज में आए एक्शन के टाइम के बारे में। वो एक्शन क्या है? कॉल, मतलब मैं तुम्हें दोबारा कॉल करूँगा, कब करूँगा, कब करूँगा? When I arrive, जब मैं पहुँचूँगा। तो यहाँ पर ये टाइम बता रहा है। ये जो क्लोज है हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज, ये Time clause है। तो क्योंकि ये Time clause है इसलिए यहाँ Time clause में अगर भले ही हमारे एक्शन का टाइम फ्यूचर हो, लेकिन हम वहाँ पे tense प्रेजेंट यूज करते हैं, ठीक है। present indefinite, present perfect, जो भी रिक्वायरमेंट है प्रेजेंट की वो हम present tense यहाँ पे यूज करेंगे। तो ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि अगर एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में दो क्लोज हैं, एक प्रिंसिपल क्लोज एक सबऑर्डिनेट क्लोज, और सबऑर्डिनेट क्लोज मेन क्लोज में आए अर्थात प्रिंसिपल क्लोज में आए एक्शन का टाइम बताने के लिए यूज़ की गई है, तो वहाँ पर जो सबऑर्डिनेट क्लोज है उसमें टाइम फ्यूचर मिलेगा, ठीक है। उसमें जो टाइम है वो फ्यूचर मिलेगा। तो फ्यूचर टाइम अगर मिले तो वहाँ पे हमें present tense यूज़ करना होता है।
जो प्रिंसिपल क्लोज है वो उसका, उसमें जो एक्शन होगा उसका भी टाइम फ्यूचर होगा, लेकिन उसके लिए फ्यूचर जो tense है वो लिखा मिलेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन बस समझने वाली बात आपको यहाँ है, ठीक है। एक बार मैं इन दोनों को एक बार फिर से समझा देता हूँ, दोनों सेंटेंसेस को ही। हमारा पहला सेंटेंस था ये, तो देखिए वी शैल गो आउट, हम बाहर जाएँगे, व्हेन इट स्टॉप्स रेनिंग, जब बारिश रुकेगी। मतलब अगर मैं टाइम लाइन खींचूँ यहाँ पे, और मैं ये यहाँ पे पास्ट है मेरा, यहाँ पे प्रेजेंट है और यहाँ पे फ्यूचर है, ठीक है। तो मेरा जो कोई भी सेंटेंस का डिफ़ॉल्ट स्पीकिंग टाइम होता है प्रेजेंट, तो यहाँ पे मैं इस सेंटेंस को बोल रहा हूँ, ठीक है। और मैं कहता हूँ we shall go out when it stops raining, हम बाहर जाएँगे जब बारिश रुकेगी, अर्थात हम बाहर जाएँगे कब? फ्यूचर में। बारिश कब रुकेगी? फ्यूचर में। तो दोनों ही जो एक्शन है यहाँ पे, ये फ्यूचर, इनमें इसमें जो टाइम है वो फ्यूचर टाइम है। लेकिन जो प्रिंसिपल क्लोज में जो एक्शन है जिसका टाइम फ्यूचर है, उसके लिए future tense लिखा हुआ है। यहाँ पर एक हेल्पिंग वर्ब लिखी हुई है जो फ्यूचर के बारे में बता रही है कि ये कार्य फ्यूचर में होने वाला है। लेकिन जो सबऑर्डिनेट क्लोज अर्थात जो Time clause में जो एक्शन है उसका टाइम भले ही फ्यूचर हो, लेकिन tense वहाँ पे आपको present tense यूज़ करना है। यही केस यहाँ पर है इस सेंटेंस में। यहाँ पर भी देखिए I will call you again later, अर्थात मान लीजिए मैं यहाँ पर भी एक टाइमलाइन खींचता हूँ, ये मेरा पास्ट है, ये मेरा प्रेजेंट है और ये मेरा फ्यूचर है, ठीक है। सेंटेंस का, हर सेंटेंस का डिफ़ॉल्ट स्पीकिंग टाइम होता है प्रेजेंट, तो मैं यहाँ बोल रहा हूँ इसको, तो मैं कहता हूँ I will call you again later, मैं आपको दोबारा कॉल करूँगा जब मैं पहुँचूँगा। तो मतलब कॉल कब होगी? फ्यूचर में। मैं पहुँचूँगा कब? भाई अभी तो पहुँचा नहीं हूँ, मैं खुद ही कह रहा हूँ कि मैं पहुँचने के बाद कॉल करूँगा, तो पहुँचूँगा कब? मैं फ्यूचर में। तो दोनों ही यहाँ पे, दोनों ही एक्शन जो है यहाँ, इन दोनों एक्शंस में फ्यूचर टाइम है। यहाँ भी फ्यूचर टाइम है, यहाँ भी फ्यूचर टाइम है। लेकिन क्योंकि ये टाइम बताने के लिए यूज़ की गई, ये Time clause है, ठीक है, ये टाइम बता रही है मेन क्लोज में आई एक्शन का, तो ये Time clause है। तो जब भी Time clause में अगर present tense लिखा हुआ हो तो वहाँ पे टाइम हमेशा फ्यूचर मिलेगा, ठीक है। ऐसा ही यहाँ था, यहाँ पर भी जो है ये इसका जो टाइम है वो फ्यूचर है, ठीक है, और इसका भी टाइम फ्यूचर है। तो क्योंकि ये Time clause है, ये टाइम बता रही है, किसका टाइम बता रही है? मेन क्लोज में आई एक्शन का। तो टाइम बताने वाली हर क्लोज में अगर उस क्लोज में एक्शन का टाइम अगर फ्यूचर होगा, वो एक्शन फ्यूचर में होने वाला होगा, लेकिन हमें वहाँ पे tense प्रेजेंट यूज करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The same thing happens after while, before, after, as soon as, until. अभी तो हमने क्या देखा कि जो Time clause थी हमारी वो वैन से शुरू हो रही थी, ठीक है। जो हमारी Time clause थी वो कहाँ से शुरू हो रही थी? वैन से, मतलब सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन क्या था? वैन। लेकिन Time clause में ये कंजंक्शंस भी आ सकते हैं, while, before, after, as soon as, until. और यही केस जो है, जो हमने अभी समझा है, यही केस जो time clause in conjunction से शुरू होगी वहाँ पर भी यही होगा। यही क्या मतलब कि इनके बाद एक क्लोज होगी और वो टाइम क्लोज होगी, मतलब वो क्लोज टाइम बता रही होगी मेन क्लोज में आए एक्शन का, और वहाँ पर अगर टाइम फ्यूचर है तो हम वहाँ पे tense प्रेजेंट यूज करेंगे। एग्जाम्पल देख लेते हैं। What are you going to do while I am away, भाई तुम क्या करने वाले हो जब मैं बाहर रहूँगा। तो देखिए ये प्रिंसिपल क्लोज है हमारी, ठीक है, ये प्रिंसिपल क्लोज है, ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज है। अब सबऑर्डिनेट क्लोज में कंजंक्शन क्या है, वाई। तो एक बार मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे, ये प्रिंसिपल क्लोज है, ये सबऑर्डिनेट क्लोज है, ये सबऑर्डिनेट क्लोज है, ठीक है। इसका जो सब्जेक्ट है वो है व्हाट, ये सब्जेक्ट है, और ये यहाँ पे इसका प्रेडिकेट है, ये यहाँ पे इसका प्रेडिकेट है। सबऑर्डिनेट क्लोज में ये वाइल तो सबऑर्डिनेट कंजंक्शन हो गया, और आई जो है सब्जेक्ट है सबऑर्डिनेट क्लोज का, और एम अवे जो है ये प्रेडिकेट हो गया, ठीक है। यहाँ तक आपकी समझ में आ गया होगा। तो इस तरह से ये दो क्लोज हो गई, प्रिंसिपल क्लोज, सबऑर्डिनेट क्लोज। अब सबऑर्डिनेट क्लोज जो है ये टाइम बता रही है, किसका टाइम बता रही है, मेन क्लोज में आई एक्शन का। कहने का मतलब क्या हुआ कि what are you going to do, इस सेंटेंस में मैं कह रहा हूँ what are you going to do. यहाँ पर देखिए be going to, be going to, इस फ्रेज का प्रयोग हम फ्यूचर एक्शन के लिए करते हैं। जो भी कार्य हमें फ्यूचर में करना होता है ना, तो फ्यूचर एक्शंस को बताने के लिए हम फ्यूचर एक्शंस के बारे में बताने के लिए हम इस फ्रेज का यूज करते हैं। आपने future tense में पढ़ा होगा, जो फ्यूचर, जो फ्यूचर में होने वाले कार्य को हम कैसे एक्सप्रेस करते हैं। फ्यूचर में होने वाले कार्यों को हम shall, will, be going to, ठीक है, present continuous, present indefinite, इनके द्वारा हम एक्सप्रेस करते हैं। तो वहाँ पर आपने पढ़ा होगा कि जो फ्यूचर में होने वाले एक्शन है उनके लिए हम बी गोइंग टू भी यूज करते हैं। तो यहाँ पर ये फ्यूचर टाइम है यहाँ पे कि भाई what are you going to do, तुम क्या करने वाले हो, तुम क्या करोगे, वाइल I am away, जब मैं बाहर रहूँगा, ठीक है। तो तुम क्या करोगे, तो यहाँ पर जो एक्शन है उसका टाइम क्या है, फ्यूचर। जब मैं बाहर रहूँगा तो बाहर कब रहूँगा, फ्यूचर में। तो यहाँ पर भी फ्यूचर टाइम है, यहाँ पर भी क्या है, फ्यूचर टाइम है। और ये जो यहाँ पर जो एक्शन है, यहाँ पर भी इस एक्शन का टाइम फ्यूचर है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो फ्यूचर टाइम है, फ्यूचर टाइम है, लेकिन ये जो क्लोज है सबऑर्डिनेट क्लोज, ये टाइम बता रही है, इस चीज़ को भी ध्यान देना है। किसका टाइम बता रही है, मेन क्लोज में आए एक्शन का। क्या टाइम बता रही है, देखिए what are you going to do, तुम क्या करोगे, कब क्या करोगे, जब मैं बाहर रहूँगा। तो ये टाइम बता रही है, ये जो सबऑर्डिनेट क्लोज है ये। अब टाइम बता रही है तो जाहिर सी बात है कोई भी सबऑर्डिनेट क्लोज जो टाइम बता रही हो, मतलब टाइम क्लोज हो जो, और जिसमें एक्शन का टाइम फ्यूचर हो, तो वहाँ पे हम present tense यूज़ करेंगे। तो इसलिए यहाँ पर भी present tense यूज़ किया गया है, ठीक है। यहाँ पर हम भले ही टाइम फ्यूचर हो, लेकिन यहाँ पर अगर हम फ्यूचर ये वर्ब यूज करते हैं इस तरह से will be, तो ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, I want to see Kamal before he goes out.
अब यहाँ पर देखिए, ये भी एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। इसमें ये जो है I want to see Kamal, ये प्रिंसिपल क्लोज है, ठीक है, ये हमारी प्रिंसिपल क्लोज है। और before before see he goes out ये सबऑर्डिनेट क्लोज है, ठीक है, ये सबऑर्डिनेट क्लोज है। प्रिंसिपल क्लोज का सब्जेक्ट है आई, ये प्रिंसिपल क्लोज का सब्जेक्ट है, और आई ये वांट टू सी कमल ये प्रेडिकेट है, ये प्रेडिकेट है। तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं प्रेडिकेट, ठीक है। ये सबऑर्डिनेट क्लोज का सब्जेक्ट जो है वो है ही, तो ये सब्जेक्ट है, और गोज आउट ये सबऑर्डिनेट क्लोज का प्रेडिकेट है, ठीक है। तो इस तरह से दोनों क्लोजेज है। अब ये हमारी प्रिंसिपल क्लोज है, ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज है। अब यहाँ पर देखने के बाद हमें पता चलता है कि अगर हम इस सेंटेंस को प्रेजेंट में बोलें या प्रेजेंट टाइम से रिलेट करके इन दोनों क्लोजेज में जो एक्शन है उसको अगर देखें तो दोनों ही जो एक्शन है वो फ्यूचर में होने वाले हैं। जैसे अगर मैं कहता हूँ I want to see Kamal, मैं कमल से मिलना चाहता हूँ, अर्थात मैं अभी मिला तो नहीं हूँ। इसका मतलब अगर आप किसी से कहते हैं कि भाई मैं फलां से मिलना चाहता हूँ, तो इसका मतलब जो मिलने का काम है वो फ्यूचर में होगा। तो यहाँ पर जो वर्ब है इसका जो टाइम है वो फ्यूचर है, ठीक है। और बिफोर ही गोज आउट उसके जाने से पहले, ठीक है, उसके जाने से पहले मैं कमल से मिलना चाहता हूँ। देखिए इस सेंटेंस का क्या मतलब हुआ, मैं कमल से मिलना चाहता हूँ उसके जाने से पहले, अर्थात ये मिलने का काम भी फ्यूचर में होगा और जाने से पहले अर्थात वो जब मैं मिला ही नहीं हूँ और वो गया भी नहीं है तो वो जाएगा कब, फ्यूचर में। तो यहाँ पर ये जो ये इसका जो एक्शन है, या इस एक्शन का जो टाइम है वो भी फ्यूचर है, ठीक है। तो ये दोनों जो क्लोजेज हैं, इन दोनों क्लोजेज में जो मेन एक्शन है, इन दोनों एक्शंस का जो टाइम है वो फ्यूचर है। अब एक चीज़ हमें और समझनी है कि ये जो क्लोज है सबऑर्डिनेट क्लोज, ये यहाँ पे कैसी क्लोज है। तो ध्यान से देखिए, ये भी जो है टाइम बता रही है, ये जो बिफोर ही गोज आउट है ना, टाइम बता रही है। देखिए कैसे बता रही है टाइम, जो प्रिंसिपल क्लोज है वो है हमारी I want to see Kamal, मतलब मैं कमल से मिलना चाहता हूँ। कब मिलना चाहता हूँ, बिफोर ही गोज आउट, तो ये वैन का रिप्लाई है। तो जो क्लोज वैन का रिप्लाई होती है वो Time clause होती है, उसमें टाइम बताया गया होता है। किसका टाइम बताया गया होता है, मेन क्लोज में आए एक्शन का। मेन क्लोज में आया एक्शन क्या है, सी, ठीक है। I want to सी मतलब मैं मिलना चाहता हूँ, तो मिलने मिलेगा कब, जब उससे उसके जाने से पहले। तो यहाँ पर ये टाइम बता रही है सबऑर्डिनेट क्लोज। तो क्योंकि ये टाइम बता रही है, ये Time clause है, तो Time clause में अगर मेन एक्शन का टाइम फ्यूचर होगा तो इसमें present tense यूज होगा, और यहाँ पे present tense यूज किया गया, ठीक है। तो जब भी आप ये देखें कि अगर कोई क्लोज सबऑर्डिनेट क्लोज है और उस सबऑर्डिनेट क्लोज में अगर present tense यूज किया गया तो it means उस वो जो एक्शन है वो फ्यूचर में होगा, ठीक है। वो एक्शन, उस एक्शन का जो टाइम है वो फ्यूचर टाइम है।
नेक्स्ट एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे we will wait for her, हम उसका इंतज़ार करेंगे। तो ये हमारी एक क्लोज हो गई, दूसरी क्लोज हो गई अनटिल शी कम्स बैक। अब ये हमारी प्रिंसिपल क्लोज है, ठीक है, ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज है। प्रिंसिपल क्लोज का सब्जेक्ट है we, will wait for her, ये हमारा प्रेडिकेट है, ये इस क्लोज का प्रेडिकेट है। सबऑर्डिनेट क्लोज का सब्जेक्ट है सी और कम्स बैक इसका प्रेडिकेट है, ये प्रेडिकेट हो गया। तो क्लोज क्या होती है, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ आपको। क्लोज होती है शब्दों का ऐसा समूह जिसका मीनिंग कंप्लीट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। जैसे प्रिंसिपल क्लोज का मीनिंग कंप्लीट होता है, सबऑर्डिनेट क्लोज का मीनिंग कंप्लीट नहीं होता है। तो क्लोज जो है एक शब्दों का समूह होती है जिसका अपना एक सब्जेक्ट होता है, अपना एक प्रेडिकेट होता है। यहाँ पर ये प्रिंसिपल क्लोज है, ये सबऑर्डिनेट क्लोज है, ठीक है। अब देखिए, अगर हम इन दोनों क्लोजेज के जो मेन एक्शन है उसको अगर प्रेजेंट से रिलेट करें तो क्या पाएंगे हम। देखिए, we will wait for her, हम उसका इंतज़ार करेंगे। तो एक हम टाइमलाइन, एक टाइमलाइन ले लेते हैं यहाँ पर, टाइमलाइन के द्वारा हम अच्छा समझ पाएंगे। तो देखिए, मैंने एक टाइमलाइन ली यहाँ पे, ये मेरा पास्ट है, ये मेरा प्रेजेंट है और ये मेरा फ्यूचर है, ठीक है। कोई भी सेंटेंस, हर सेंटेंस का जो डिफ़ॉल्ट स्पीकिंग टाइम होता है प्रेजेंट होता है, तो ये इस सेंटेंस का स्पीकिंग टाइम है। मैं इस पॉइंट पे कहता हूँ कि we will wait for her until she comes back. तो कहने का मतलब क्या हुआ कि मैं we will wait for her, हम उसका इंतज़ार करेंगे, अर्थात इंतज़ार करना कब होगा, फ्यूचर में। उसके बाद अनटिल शी कम्स बैक, उसके आने तक, जब तक वो नहीं आएगी, तो उसका आना कब होगा, वो भी फ्यूचर में होगा। तो दोनों ही जो एक्शंस हैं, दोनों एक्शंस का जो टाइम है वो क्या है, फ्यूचर। इसका टाइम भी फ्यूचर है और इसका टाइम भी फ्यूचर है, ठीक है। तो क्योंकि सबऑर्डिनेट क्लोज एक टाइम क्लोज है, अब टाइम क्लोज कैसे है, ये टाइम बता रही है, अब टाइम कैसे बता रही है ये और देख लेते हैं। देखिए, we will wait for her, हम उसका इंतज़ार करेंगे। कब इंतज़ार करेंगे, अनटिल शी कम्स बैक। तो ये व्हेन का रिप्लाई है। अब व्हेन का रिप्लाई है, ये जो क्लोज है हमारी, ये व्हेन का रिप्लाई है। अब व्हेन का रिप्लाई है तो ये टाइम क्लोज है। अब टाइम क्लोज है तो अगर इसमें जो मेन एक्शन है उसका टाइम फ्यूचर है तो उस, उसका जो टाइम है वो फ्यूचर है, तो उसमें tense कौन सा होगा, प्रेजेंट। तो इसलिए यहाँ पे present tense यूज़ किया गया, ठीक है। तो जो टाइम क्लॉज होती है, टाइम क्लॉज कह लीजिए, चाहे एडवर्ब क्लॉज ऑफ टाइम कह लीजिए, ठीक है, चाहे वो सबऑर्डिनेट क्लॉज जो टाइम के बारे में बताती है, तो ऐसी क्लॉज जो होती है व्हेन से शुरू होती है, उसके अलावा वाइल से भी शुरू हो सकती है, बिफोर से भी शुरू हो सकती है, आफ्टर से भी शुरू हो सकती है, एज सुन एज या अनटिल, टिल, इनसे शुरू हो सकती हैं, ठीक है। टिल भी हो सकता है अनटिल की जगह।
वैसे अगर आपने क्लोजेस पढ़ रखी होंगी तो आपको ये अच्छी तरह से पता होगा कि जो सबऑर्डिनेट क्लोजेज होती हैं उनमें नाउन क्लोज क्या होती है, ठीक है, या जो है एडजेक्टिव क्लोज क्या होती है, सब ये जो एडवर्ब क्लोजेज क्या होती हैं। एडवर्ब क्लोजेज जो एडवर्ब क्लोजेज के जो टाइप्स हैं, ठीक है, उनका एक टाइप है ये। जो एडवर्ब क्लोजेज के जो टाइप्स होते हैं उनका एक टाइप है ये एडवर्ब क्लोज ऑफ टाइम, ठीक है। तो अगर आपने नहीं पढ़ा है तो क्लोजेज वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें आप ये पाएंगे। और मैंने भी एडवर्ब क्लोजेज के बारे में इस चैनल पे एक वीडियो डाल रखा है, उसको आप सर्च करके देख सकते हैं। नेक्स्ट है we can also use present perfect. हम जो है प्रेजेंट इंडेफिनेट जो अब तक हम यूज करते आ रहे थे सबऑर्डिनेट क्लोज में, तो वहाँ पर हम प्रेजेंट परफेक्ट भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। प्रेजेंट परफेक्ट में क्या होता है, has have, has have plus verb की थर्ड फॉर्म, ठीक है, हम ये यूज कर सकते हैं आफ्टर when, after until और as soon as, when, after, until और as soon as in conjunctions के बाद। कहने का मतलब है कि जो अभी तक हम पढ़ते आए थे कि भाई प्रेजेंट जो सबऑर्डिनेट क्लोज, जो एडवर्ब क्लोज ऑफ टाइम होती है, उसमें हम present indefinite tense अभी तक पढ़ते आए हैं, तो अब present indefinite की जगह हम जो है प्रेजेंट परफेक्ट भी यूज कर सकते हैं। We use the present perfect, हम प्रेजेंट परफेक्ट का यूज तब करते हैं जब हम ये शो करना चाहते हो कि एक कार्य कंप्लीट है दूसरे कार्य से पहले। मतलब दो कार्य तो होते ही क्योंकि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता है तो दो क्लोजेज होती हैं, एक प्रिंसिपल क्लोज, एक जो है सबऑर्डिनेट क्लोज, और दोनों क्लोजेज में एक एक एक्शन का जिक्र होता है, तो दो एक्शन हो गए। तो दो एक्शन हो गए तो उनमें से अगर ये क्लियर हो कि भाई एक एक्शन दूसरे एक्शन से पहले कंप्लीट हो चुका है, तो वहाँ पर हम प्रेजेंट परफेक्ट यूज करते हैं। जो दोनों एक्शन हैं वो एक साथ घटित नहीं होने चाहिए। एग्जाम्पल देखिए, I will watch television when I have finished my homework. जब मैं अपना होमवर्क ख़त्म कर लूँगा तो मैं टेलीविज़न देखूँगा। यहाँ पर ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है पूरा, इसमें ये हमारी प्रिंसिपल क्लोज है, ठीक है, ये हमारा सबऑर्डिनेट क्लोज है, ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज है, ये प्रिंसिपल क्लोज का सब्जेक्ट है और ये इस सब प्रिंसिपल क्लोज का प्रेडिकेट है, ठीक है। ये सबऑर्डिनेट कंजंक्शन है, ये सबऑर्डिनेट क्लोज का सब्जेक्ट है और ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज का प्रेडिकेट है, ठीक है, प्रेडिकेट ये है। अब देखिए ये तो प्रिंसिपल क्लोज हो गई, I will watch television, मैं टेलीविज़न देखूंगा, लेकिन कब देखूंगा? तो ये जो क्लोज है हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज, ये व्हेन का रिप्लाई है। अब व्हेन का रिप्लाई क्या होती है? टाइम। When का रिप्लाई तो टाइम होता है, तो ये टाइम बता रही है, ये सारी क्लास जो है ये टाइम बता रही है। किसका टाइम बता रही है? मेन क्लोज में आए एक्शन का, कि मैं टीवी कब देखूंगा, जब मैं अपना होमवर्क ख़त्म कर लूँगा, ठीक है। तो ये एक तो क्लियर हो गया कि ये जो सबऑर्डिनेट क्लोज है ये टाइम क्लोज है, ठीक है, टाइम क्लोज है ये। अब अगर हम इन दोनों एक्शंस को अगर प्रेजेंट से रिलेट करें, प्रिंसिपल क्लोज के एक्शन को, सबऑर्डिनेट क्लोज के एक्शन को अगर प्रेजेंट से रिलेट करें, तो देखिए ये हमने एक टाइमलाइन ली, टाइमलाइन में हमने ये डाला पास्ट, ये डाला प्रेजेंट और ये फ्यूचर। ठीक है, तो अब सेंटेंस का डिफ़ॉल्ट टाइम क्या होता है, speaking default speaking time present. तो हम इस पॉइंट पे सेंटेंस को अगर बोल रहे हैं तो देखिए I will watch television, मैं टेलीविजन देखूंगा। कब देखूंगा? फ्यूचर में। तो इसका टाइम क्या है? फ्यूचर। अब when I have finished my homework, जब मैं अपना होमवर्क फिनिश कर लूँगा, तो होमवर्क फिनिश कब होगा? फ्यूचर में। तो ये इसका जो एक्शन का जो ये इस एक्शन का जो टाइम है, सबऑर्डिनेट क्लोज में जो एक्शन है, इसका जो टाइम है फिनिश, इसका भी टाइम क्या है? फ्यूचर। तो दोनों जो क्लोजेज हैं, प्रिंसिपल क्लोज सबऑर्डिनेट क्लोज, इनमें जो एक्शन है उनमें दोनों एक्शंस का जो टाइम है वो क्या है? फ्यूचर टाइम है। ठीक है, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि जो प्रिंसिपल क्लोज है उसमें उसका जो मेन एक्शन है, उसका जो एक्शन है उसका टाइम फ्यूचर है, तो इसके लिए तो फ्यूचर टाइम लिखा हुआ है, नो प्रॉब्लम। लेकिन यहाँ पे देखिए सबऑर्डिनेट क्लोज में जो एक्शन है वो प्रेजेंट परफेक्ट में लिखा हुआ है। ये देखिए प्रेजेंट परफेक्ट, ये लिखा हुआ है प्रेजेंट परफेक्ट में। ठीक है, अब इसके वजह क्या है, हमने वजह देखी थी यहाँ पर कि हम प्रेजेंट परफेक्ट tense यूज़ करते हैं सबऑर्डिनेट क्लोज में। अगर सबऑर्डिनेट क्लोज हमारे Time clause है तो हम उसमें प्रेजेंट परफेक्ट tense यूज़ करेंगे ये दिखाने के लिए कि एक कार्य दूसरे कार्य से पहले समाप्त हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए I will watch television, मैं टेलीविज़न देखूंगा। कब देखूंगा? जब मेरा होमवर्क फिनिश हो जाएगा। तो पहले होमवर्क फिनिश करूंगा मैं, पहले ये जो काम है होमवर्क, ये जो एक्शन है सबऑर्डिनेट क्लोज का, ये पहले फिनिश हो जाएगा, उसके बाद ये काम करूंगा मैं। ठीक है, एक साथ नहीं करूंगा कि मैं होमवर्क भी कर रहा हूँ टेलीविज़न भी देख रहा हूँ, पहले ये फिनिश हो जाएगा उसके बाद ये काम होगा। तो इसलिए यहाँ पर क्योंकि एक कार्य दूसरे कार्य से पहले यहाँ पे फिनिश होना ज़रूरी है, तो इसलिए यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट tense यूज़ किया गया है। उसके बाद देखिए when I have phoned Kamal you can go out, when I have phoned Kamal you can go out. अब यहाँ पे देखिए ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज है और ये हमारी प्रिंसिपल क्लोज है। ठीक है, ये प्रिंसिपल क्लोज है, ये सबऑर्डिनेट क्लोज है। सबऑर्डिनेट क्लोज का सब्जेक्ट है आई और ये इसका प्रेडिकेट है, ये इसका प्रेडिकेट है। प्रिंसिपल क्लोज का सब्जेक्ट है यू और कैन गो आउट इसका प्रेडिकेट है। ओके, अब यहाँ पे देखिए ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज हो गई, ये हमारी प्रिंसिपल क्लोज हो गई, ये तो क्लियर हो गया। और जो प्रिंसिपल क्लोज और सबऑर्डिनेट क्लोज में सब्जेक्ट्स और प्रेडिकेट्स भी क्लियर हो गए। ठीक है, लेकिन अब देखिए इन दोनों ही क्लोजेज में जो एक्शन है उसको अगर हम प्रेजेंट से रिलेट करें तो क्या पाएंगे। देखिए ये मैंने टाइमलाइन ली, ये मेरा पास्ट, ये मेरा प्रेजेंट और ये मेरा फ्यूचर। तो देखिए you can go out, आप जा सकते हो, तो किसी भी सेंटेंस का डिफ़ॉल्ट स्पीकिंग टाइम तो प्रेजेंट होता है तो इस इस पॉइंट पे मैं इस सेंटेंस को बोल रहा हूँ। तो मैं कह रहा हूँ you can go out तुम जा सकते हो। मतलब अभी जिसको मैं कह रहा हूँ वो नहीं गया है तो वो जाएगा कब? फ्यूचर में। ठीक है फ्यूचर में जाएगा। तो यहाँ पर इस जो ये क्लोज है, इसमें जो एक्शन है उसका टाइम क्या है? फ्यूचर। तो तुम जा सकते हो when I have phone Kamal, जब मैं फ़ोन, जब मैं कमल को फ़ोन कर दूँ, ठीक है, जब मैं कमल को फ़ोन कर दूँ तो तुम जा सकते हो। तो यहाँ पर फ़ोन करना भी कम होगा। फ़ोन करना कब होगा? ये भी फ्यूचर में ही होगा। तो इसका जो, इस एक्शन का जो टाइम है वो क्या है? वो भी फ्यूचर है। तो दोनों क्लोजेज हैं, सबऑर्डिनेट क्लोज, प्रिंसिपल क्लोज, दोनों क्लोजेज में जो एक्शन का जो टाइम है वो फ्यूचर टाइम है। ये बात क्लियर हो गई। अब देखते हैं हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज क्या Time clause है। तो देखिए, you can go out, तुम जा सकते हो। कब जा सकते हो? जब मैं कमल को फ़ोन कर दूं। तो ये जो क्लोज है हमारी, ये ये वैन का रिप्लाई है, ठीक है, वैन का रिप्लाई है, अर्थात ये हमें टाइम बता रही है। किसका टाइम बता रही है? मेन क्लोज में है एक्शन का। मेन क्लोज में आया एक्शन क्या है? गो। तो जाना कब होगा? जाना कब होगा? जब मैं कमल को फ़ोन कर दूँ। तो ये यहाँ पे टाइम बता रही है, तो ये Time clause है, ठीक है, टाइम बता रही है। अब टाइम बता रही है तो Time clause में अगर present tense यूज हो तो इसका मतलब उस एक्शन का टाइम फ्यूचर होगा। तो यहाँ पर देखिए present tense यूज हो रहा है, it means यहाँ पर जो एक्शन है उसका टाइम फ्यूचर है, और यही हमने यहाँ पे देखा था, ठीक है। एक बात क्लियर हो गई। दूसरी बात हमें ये समझनी है कि अगर ये फ्यूचर टाइम है, जो सबऑर्डिनेट क्लोज है उसका जो टाइम है वो फ्यूचर टाइम है, तो हमने यहाँ पे present tense क्यों यूज़ किया, ना प्रेजेंट परफेक्ट क्यों यूज़ किया, हमने present indefinite क्यों यूज़ नहीं किया। तो यहाँ पर इसकी वजह ये है जो हमने अभी पढ़ी थी। हम प्रेजेंट परफेक्ट का यूज़ कब करते हैं? जब एक कार्य दूसरे कार्य से पहले समाप्त हो चुका हो। तो यहाँ पर ऐसा ही है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये कह रहा है कि तुम जा सकते हो जब मैं कमल को फ़ोन कर दूँ, मतलब पहले मैं कमल को फ़ोन करूँगा, पहले ये एक्शन फिनिश होगा, उसके बाद ये होगा। तो जब एक एक्शन के फिनिश होने की बात पहले कही जाए कि भाई एक एक्शन तो फिनिश होना चाहिए, उसके बाद दूसरा हो सकता है, तो यहाँ पर इसलिए present perfect tense यूज किया गया। ओके, इस सेंटेंस का मतलब है first I will phone Kamal and after that you can go out, you can go out, ठीक है, या तो यू है यहाँ पे। उसके बाद ये कहता है do not use the present perfect if the two things happen together. हम present perfect tense का यूज नहीं करेंगे सबऑर्डिनेट क्लॉज में अर्थात Time clause में जब दोनों एक्शन सेम टाइम पे हो रहे हो। अभी सेंटेंस देखिए, when I phone Kamal I will ask her about the party. जब मैं कमल को फ़ोन करूंगा तो मैं उससे पार्टी के बारे में पूछूंगा। अब जाहिर सी बात है पार्टी के बारे में कब पूछेगा? जब वो फ़ोन, जब वो कमल को फ़ोन कर रहा होगा। तो फ़ोन करना और पार्टी के बारे में पूछना एक टाइम होंगे ये दोनों एक्शन, तो दोनों एक्शन एक टाइम होंगे तो ये हमारी Time clause है और Time clause में हम present indefinite tense use करेंगे। तो यहाँ पे present indefinite tense देखिए, ओके, ये हमारी प्रिंसिपल क्लोज है, ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज है। सबऑर्डिनेट क्लोज यहाँ पे Time clause है, क्योंकि ये प्रिंसिपल क्लोज में आए जो एक्शन है उसका टाइम बता रही है। तो यहाँ पे present indefinite tense use हुआ है, यहाँ पे हम present perfect tense use नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हम किसी से पार्टी के बारे में पूछेंगे तो हमें फ़ोन पे जो है एंगेज रहना होगा। हम फ़ोन हम कर रहे होंगे, हमारा फ़ोन भी हो रहा होगा और हम पार्टी के बारे में पूछेंगे, तो दोनों सेम टाइम होंगे। तो जब दोनों एक्शन सेम टाइम हो, टुगेदर हो, तो हम जो सबऑर्डिनेट क्लोज में, जो Time clause में जो हमारा एक्शन है उसके लिए हम present perfect tense use नहीं करेंगे। It is often possible to use either the present simple और the present perfect. कई बार क्या होता है कि प्रेजेंट सिंपल और प्रेजेंट परफेक्ट दोनों यूज करने पॉसिबल होते हैं। जैसे I will come as soon as I finish, और हम इसको ये भी कह सकते हैं I will come as soon as I have finished. ठीक है, you will feel better after you have something to eat. हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं you will feel better after you have had something to eat. इसमें हमारी एक हमारी जो है प्रिंसिपल क्लोज है, ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज है। सबऑर्डिनेट क्लोज में Time clause है, ये एडवर्ब क्लोज ऑफ टाइम। यहाँ पर देखिए present indefinite का यूज़ किया गया। यहाँ पर हम, ये हमारी प्रिंसिपल क्लोज है, ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज है। तो इस सबऑर्डिनेट क्लोज में ये देखिए present perfect का यूज़ किया गया है। तो आप कैसे भी यूज़ कर सकते हैं इनको। ठीक है, ये टाइम बता रही है ये क्लास, ये क्लास भी टाइम बता रही है। नेक्स्ट देखिए you will feel better after you have something to eat. तो यहाँ पर देखिए ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज हो गई। ठीक है, सबऑर्डिनेट क्लोज में जो tense है ये present indefinite है, और इसी सेंटेंस को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज है और ये यहाँ पे present perfect use हो रहा है। ठीक है, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं। तो कई केसेस होते हैं जहाँ पर हम प्रेजेंट सिंपल और प्रेजेंट परफेक्ट दोनों यूज कर सकते हैं, दोनों में से कोई भी। उसके बाद हम बात करते हैं इफ़ और व्हेन में क्या डिफरेंस होता है, कब हमें if use करना चाहिए, कब हमें व्हेन यूज करना चाहिए। देखिए after if we normally use the present. भाई देखिए इफ़ के बाद जो है हम नॉर्मली present indefinite यूज करते हैं, ठीक है, फ्यूचर टाइम के लिए। जैसे I will be angry if it happens again, मुझे गुस्सा आएगा अगर ये दोबारा हुआ तो। मतलब गुस्सा कब आएगा? फ्यूचर में। अगर ये दोबारा हुआ तो दोबारा कोई एक्शन कब होने की बात कही जा रही है? फ्यूचर में। तो यहाँ पर देखिए इफ़ के बाद, इफ़ के बाद, तो इफ़ के बाद हम present indefinite यूज करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर भी हम जो है future tense use नहीं करेंगे। जैसे अगर हम इस यहाँ पे लिखें if it will happen तो ये गलत हो जाएगा। तो एक तो इफ़ के बाद हम present indefinite tense use करते हैं। जैसे और एग्जांपल देखिए, hurry up, if we don't hurry we will be late. तो यहाँ पे देखिए इफ़ के बाद present indefinite tense लिखा गया है। ठीक है, यहाँ भी टाइम फ्यूचर है। जैसे यहाँ पे टाइम फ्यूचर था ना, यहाँ पर ये एक्शन कब होगा? फ्यूचर में। यहाँ पर इस एक्शन का जो टाइम है if we don't हरी, तो अगर ये हरी, हरी का मतलब जल्दीबाजी, जल्दी करना, तो अगर हम जल्दी नहीं करेंगे तो हम लेट हो जाएंगे। तो ये जो एक्शन है इसका टाइम क्या है? फ्यूचर। तो इफ़ के बाद अगर फ्यूचर टाइम हो, इफ़ के बाद अगर एक्शन का टाइम फ्यूचर हो तो हम वहाँ पे present indefinite tense use करेंगे।
We use if not when, हम इफ़ का प्रयोग करते हैं न कि वैन का, फॉर थिंग्स उन चीज़ों के लिए दैट विल पॉसिबली हैपन, जिनके होने की संभावना होती है। ठीक है, अब जरूर नहीं है कि वो होंगी या नहीं होंगी, लेकिन उनकी संभावना होती है। जैसे देखिए, if it is raining this evening, अगर आज सुबह बारिश होगी तो आई आई वोंट गो आउट, तो मैं बाहर नहीं जाऊँगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए बारिश, अगर आज शाम बारिश होगी तो यहाँ पर बारिश होने की पॉसिबिलिटी जताई जा रही है। यहाँ पर बारिश होने, यहाँ पर बारिश होने की पॉसिबिलिटी है, तो पॉसिबिलिटी है, पक्का तो नहीं होगी, तो यहाँ पर इफ़ का प्रयोग किया गया है। हम यहाँ पे वैन का प्रयोग नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे बारिश होने की पॉसिबिलिटी है। नेक्स्ट देखिए, don't worry if I am late tonight, चिंता मत करना अगर मैं लेट हो गया तो, मतलब लेट मैं हो सकता हूँ। तो यहाँ पर देखिए इफ़ का प्रयोग किया गया, वैन का प्रयोग नहीं करेंगे यहाँ पर भी। If they don't come soon, अगर वो जल्दी नहीं आएंगे, I am not going to wait for them, तो मैं इनको इंतजार नहीं करने वाला। तो इसका मतलब यहाँ पर देखिए अगर वो जल्दी नहीं आएंगे तो उनके आने की यहाँ पे पॉसिबिलिटी जताई जा रही है, तो पॉसिबल एक्शन है ये। तो यहाँ पर भी देखिए इफ़ के बाद present indefinite tense हुआ है, यूज हुआ है और इफ़ का यूज हुआ है। यहाँ पर भी हम वैन का यूज नहीं कर सकते। We use when for things which are sure to happen, हम वैन का प्रयोग तब करते हैं जब चीज़ों का होना या कार्य का घटित होना श्योर हो। जैसे एग्जांपल देखिए, मान लीजिए मैं कहता हूँ I might go out later, मैं बाद में बाहर जा सकता हूँ। तो यहाँ पे माइट मॉडल का यूज़ किया है पॉसिबिलिटी के लिए, तो इसका मतलब है मेरा बाहर जाना यहाँ पे पॉसिबल हो सकता है, पक्का नहीं है, पॉसिबल हो सकता है। तो मैं यहाँ पे देखिए इफ़ यूज़ किया है। इफ़ आई गो आउट, अगर मैं बाहर गया, I will get some bread, तो मैं कुछ ब्रेड लेकर आ जाऊँगा। लेकिन अगर मैं बाहर जाने वाला हूँ, पक्का जाने वाला हूँ, ठीक है, फोर मतलब मैं श्योर हूँ कि मैं बाहर जाऊँ ही जाऊँगा, तो मैं वैन यूज़ करूँगा। तो यहाँ पे देखिए इफ़, इफ़ की जगह किसने ले ली, when. When I go out I will get some bread. तो दोनों सेंटेंसेस में ये डिफरेंस है। अगर मैं, अगर पॉसिबिलिटी है मेरे कुछ एक्शन करने की तो मैं इफ़ यूज़ करूँगा, लेकिन अगर मैं पॉसिबिलिटी नहीं है बल्कि मैं श्योर हूँ उस एक्शन के लिए तो वैन यूज़ करूँगा मैं। तो कैसा लगा ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video. Happy learning, bye bye.